तो देखना है कि कौन क्या कमाल करता है, क्या एक हज़ार रुपए लेकर जाते हैं या फिर बोनस के साथ पाँच सौ रुपए और लेकर जाते हैं। AMAZING ALLAHABADI यूट्यूब चैनल में सभी दर्शकों का स्वागत है। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, सामने प्लेट में दाल चावल रोटी सब्जी लगी हुई है। मतलब आज जो चैलेंज होने चल रहा है, दाल चावल रोटी सब्जी खाने का चैलेंज होने चल रहा है। यह चैलेंज कैसे लगेगा, आइए पवन इलाहाबादी जी से मिलकर बात करते हैं।
AMAZING ALLAHABADI यूट्यूब चैनल में सभी दर्शकों का स्वागत है। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, यहाँ पर दाल चावल के साथ में लगा हुआ है रोटी और सब्जी। तो आज हमारा दाल चावल रोटी sabji eating challenge है और चैलेंज में ओम प्रकाश जी और फूलचंद जी दो चैलेंजर बैठ चुके हैं। देखते हैं दोनों चैलेंजरों में फर्स्ट कौन आता है, कौन जो है एक हजार रुपए इनाम की राशि लेकर के जाता है, कौन सिर्फ दाल चावल और रोटी सब्जी का आनंद लेकर के जाता है।
बहुत बहुत धन्यवाद। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, पवन
<laughs>
यार पीछे फंस गया यार और जात रही में फंस गए।
की जो बोली है, उस उस बोली को देखकर एक बार तो फूलचंद बहुत तेज हंसने लगे, सोच रहे थे।
हाँ, सोच रहे हैं एक हजार से ऊपर कुछ जाएगा, लेकिन एक हजार पर ही सिमट गया है।
हाँ।
अगर ये लोग सात मिनट के अंदर कंप्लीट कर लेंगे तो पांच सौ रुपए एक्स्ट्रा बोनस दे दिया जाएगा, मतलब पंद्रह सौ रुपए।
बहुत गजब। तो देर न तो देर न करते हुए टाइमर को चालू कर दिया जाए। और यहाँ पर टाइमर चालू हो चुका है, तो फूलचंद और ओम प्रकाश दोनों के दोनों लोग पूरी तरह से चालू भी हो चुके हैं।
शुरू हो जाए भैया।
बहुत गजब।
और जो फूलचंद जी साहस लगाए हैं उस साहस में देखते हैं कितना आगे जाते हैं। और ओम प्रकाश जी पहले खाए हैं तो कुकुम्बर मतलब ककड़ी को।
हाँ, बहुत गजब। तो देखना है कि कौन क्या कमाल करता है, क्या एक हजार रुपए लेकर जाते हैं या फिर बोनस के साथ पाँच सौ रुपए और लेकर जाते हैं। दो के दोनों लोग पूरी तरह से दाल चावल और रोटी सब्जी पर आ चुके हैं।
अगर सात मिनट के अंदर दोनों लोग फिनिश कर लेंगे तो जो चैलेंजर विन करेगा उसको एक हजार रुपए दिया जाएगा, और जो चैलेंजर मतलब पंद्रह सौ दिया जाएगा, और जो चैलेंजर बाद में सात मिनट के अंदर खाएगा उसको पांच सौ रुपये बोनस दिया जाएगा।
बहुत गजब। और देखना है कि इस बोनस की राशि को कौन लेकर जाता है, क्या
मतलब दोनों लोगों को इनाम मिलेगा। मतलब इनाम के साथ भी बोनस ले जाते हैं या फिर बोनस ही लेकर के जाते हैं।
बहुत गजब। और पूरी तरह से जुटे हुए हैं, जिस हिसाब से जुटे हुए हैं, ऐसा लग रहा है कि ओम प्रकाश आज बाजी मारने वाले हैं और पूरी तरह से अपनी मशीन को चालू कर दिए हैं।
और फूलचंद जी देखते हैं जो मुस्कान बिखेरे थे, उस मुस्कान जो है बना के रख पाते हैं नहीं, या फिर उस मुस्कान को छोड़ देते हैं।
हाँ, क्योंकि क्योंकि इनाम सुनते ही बहुत तेजी से हंसने लगे, सोचे कि एक हजार थोड़ी देर रुक गए थे, सोचे थे कि कुछ और कहने वाले हैं, तो प्लस हो चुका है भैया।
हाँ, तो मतलब कुछ प्लस हो जाता है।
उस बोनस का फायदा उठा लीजिए। अगर सात मिनट के अंदर इस थाली को खाली कर देते हैं तो पंद्रह सौ रुपये आपको मिलना तय है। और ओम प्रकाश आ चुके हैं अपने फार्म में, परफॉर्मेंस दिखाना चालू कर दिए हैं, बहुत तगड़े से बाइट लेना चालू कर दिए हैं।
और देखते हैं सात मिनट के अंदर उड़ा पाते हैं नहीं। ओम प्रकाश जी के लिए भी काफी समय दे दिया गया है। सात रोटी और चावल, मतलब डबल डोजर चैलेंज है, और डबल डोजर चैलेंज में दोनों चैलेंजर भी डबल डोजर बैठे हुए हैं।
बहुत गजब। और देखते ही देखते जिस हिसाब से चलना चाहिए वो हिसाब ही अलग लगा दिए हैं फूलचंद।
और समय की समय की सुई ऐसे लग रहा है जैसे रुक गई है।
और गजब का गजब की टेक्निक लगाया है फूलचंद, और यह टेक्निक बहुत ही मायने रखती है। और
हाँ, बूढ़ों वाला दिमाग लगाए हैं जो <laughs> दाल को बिल्कुल, रोटी को बिल्कुल गला गला के खा रहे हैं।
हाँ, बहुत गजब। और देखी देखा ओम प्रकाश भी पूरी तरह से रोटी को नहलाने लगे हैं।
हाँ, नहला तो रहे नहीं, लेकिन इनकी थाली में पानी कम नज़र आ रहा है।
हाँ।
ऐसा लग रहा है इनकी रोटी डूब नहीं पा रही है।
और डूब नहीं पा रही, डुबाए ही नहीं है पूरी तरह से और सोच रहे हैं कि कैसे करें, कैसे ना करें और बाइट बनाना चालू कर दिए हैं रोटी की। जिस हिसाब से फूलचंद बाइट बना रहे हैं, बहुत तगड़ी बाइट बना रहे हैं।
और हमको लग रहा है ओम प्रकाश जी बोनस की राशि तो लेकर ही जाएँगे हंड्रेड परसेंट।
और इधर फूलचंद पूरी तरह से जितनी रोटी थी,
और इन फूलचंद जी का तो ऐसा लग रहा है कि बोनस के साथ इनाम भी तय है इनका। इनाम और बोनस दोनों।
बहुत गजब।
आज पंद्रह सौ रुपए फूलचंद जी का बनने वाला है और ओम प्रकाश जी पाँच सौ रुपए में ही संतोष करेंगे ऐसा लग रहा है क्योंकि और टाइमर चल नहीं रहा है, अट्ठाईस सेकंड में सुई रुक गई है और हम सोच रहे हैं यार क्या वजह है कि
फिर भी जो टाइमर की स्पीड है कम से कम
चलो थोड़ा सा इनको बोनस और मतलब बोनस टाइम दे दिया जा रहा है क्योंकि टाइमर रुक गया था और हम सोच रहे हैं यार एक मिनट के बाद ही रुका मतलब हुआ है।
हाँ। हाँ लेकिन जो समय गया है लगभग तीन मिनट के ऊपर जा चुका है और यहाँ पर देखते ही देखते लगभग लगभग काफ़ी हद तक का ये लोग अपना परफॉर्मेंस दिखाते हुए मंजिल पर पहुँच भी चुके हैं।
अब टाइमर रुक गया है, उसकी कोई वो नहीं है, जहाँ से टाइमर चल रहा है वही काउंट होगा इन लोगों का।
बहुत गजब यार, आप लोगों को बोनस की इनामी राशि के साथ साथ आपको समय का भी बोनस मिल चुका है और इस समय को उपयोग कर लीजिए और पूरी तरह से अपनी थाली को खाली कर दीजिए अच्छे अच्छे हिसाब से।
मतलब वो टाइमर रुक गया था तो वो बोनस दे दिया गया है।
मतलब अभी भी आप लोगों के पास पाँच मिनट पूरा है, लगभग लगभग पाँच मिनट का फ़ायदा उठा लेंगे तो हो सकता है कि
और देखते हैं ओम प्रकाश जी उस फ़ायदा, उसका टाइम का फ़ायदा उठा पाते हैं नहीं। फूलचंद जी तो ऐसा लगता है फायर कर चुके हैं, जो उड़ाना था उड़ा चुके हैं, क्योंकि ब्रेकर तोड़ चुके हैं, अब दाल चावल खाने में समय नहीं लगेगा, सूखा चावल खाएँगे, दाल को खाने में दिक्कत हो जाएगी, दाल को साथ में लेके चलते रहिए।
हाँ। बहुत गजब। और देखते ही देखते फूलचंद जो बाइट बना रहे हैं, बहुत तगड़ी बाइट बना रहे हैं और अगर दाल में चावल नहीं मिलाएँगे तो समझ चलिए पकड़ नहीं पाएँगे बाइट को, पूरी तरह से भागती नज़र आएगी।
और हमको लग रहा है कि चावल और खाने का विचार है क्या फूलचंद जी का, इसलिए दाल को बचा के रख रहे हैं।
हाँ लेकिन चावल खाएँ या ना खाएँ, फिर भी जो थाली में लगा है उसको पूरी तरह से समाप्त करना ही होगा। और यहाँ पर अभी ओम प्रकाश sabji roti से ही खेल रहे हैं और पूरी तरह से अटखेलियाँ करती नज़र आ रही है ककड़ी।
और इनके पास भी चार मिनट का समय बचा हुआ है फूल ओम प्रकाश जी के पास, और उस चार मिनट का देखते हैं कितना फ़ायदा उठाते हैं, क्या सात मिनट के अंदर कंप्लीट कर पाते हैं नहीं।
बहुत गजब। और ककड़ी पूरी तरह
फूलचंद जी तो बिल्कुल समेट लिए हैं दाल और चावल को, और सोच रहे हैं दाल चावल को समेट लेते हैं उसके बाद उड़ाते हैं। बहुत बढ़िया।
और ओम प्रकाश के थाली में ककड़ी पूरी तरह से अटखेलियाँ करती नज़र आ रही है।
नहीं नहीं उसको खाते रहेंगे, कोई दिक्कत नहीं।
और
सोच रहे हैं पहले दाल चावल sabji roti उड़ा लेते हैं, उसके बाद ककड़ी को खाते हैं।
बहुत गजब। और देखते ही देखते फूलचंद नॉन स्टॉप बाइट मारना चालू कर दिए हैं और एक्सीलेटर अपना धौंक दिए हैं पूरी तरह से एकदम भयंकर स्पीड से।
सोच रहे हैं जो एक्स्ट्रा वाला पैसा है उसको छोड़ना नहीं है, इनाम के साथ बोनस लेना ही लेना है।
बहुत गजब। और देखते ही देखते ओम प्रकाश भी अब आ रहे हैं अपने तर्ज पे और इस समय रोटी को लास्ट रोटी उठा चुके हैं और उसको पूरी तरह से दाल में भिगो लिए हैं। अब क्या फूलचंद को ओम प्रकाश पीछे कर पाएँगे या नहीं, ऐसा नहीं लगता है कि फूलचंद को पीछे कर पाएँगे, लेकिन ओम प्रकाश हो सकता है बोनस की राशि लेकर ही जाएँ। और देखते ही देखते फूलचंद लगभग लगभग आखिरी मुकाम तक पहुँचने वाले हैं और तीन मिनट बावन सेकेंड हुआ है टाइमर के अनुसार।
कोई दिक्कत नहीं। फूलचंद जी देखते हैं कितने समय का टारगेट देते हैं और जो है ओम प्रकाश जी के लिए सात मिनट तो दिया गया है तो ओम प्रकाश जी को भी सात मिनट देखा जाएगा। बहुत बढ़िया। और फूलचंद जी देखते हैं, हमको लग रहा है पाँच मिनट में बिल्कुल कंप्लीट कर लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं।
बहुत गजब।
फूलचंद जी अपने हिसाब से खाते रहिए। और ओम प्रकाश जी को देखिए मत, ओम प्रकाश जी को अपने स्पीड में जाने दीजिए, क्योंकि वो बोनस के राशि में आएँगे तो आप इनाम के साथ बोनस भी लेकर जाएँगे।
हाँ क्योंकि पंद्रह, हो सकता है कि पंद्रह पंद्रह और पंद्रह सौ रुपए की जो राशि है वो फूलचंद छोड़ने वाले नहीं और पूरी तरह से अपने कब्जे में करना चाह रहे हैं और सोच रहे हैं कि हमें सात मिनट के अंदर पूरी तरह से समाप्ति की ओर लेकर जाना है इस चैलेंज को।
बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी कोशिश है।
और ओम प्रकाश आ चुके हैं अब चावल दाल पर तो देखना है कि क्या कमाल करते हैं, कितने मिनट कितने सेकंड में समाप्त करते हैं।
अब ओम प्रकाश भी फॉर्म में आ गए हैं, क्योंकि ब्रेकर को तोड़ दिए हैं, रोटी को बिल्कुल उड़ा दिए हैं।
बहुत गजब। और ओम प्रकाश
और देखते हैं ब्रेकर को तोड़ दिए हैं तो उसका फ़ायदा कितना उठा पाते हैं। और ओम प्रकाश जी के पास अभी भी सवा दो मिनट का समय है और सवा दो मिनट में देखते हैं क्या करते हैं। बहुत बढ़िया।
बहुत गजब। और देखते ही देखते फूलचंद लगभग लगभग काफ़ी हद तक मंजिल के करीब पहुँच चुके हैं और वहीं पर ओम प्रकाश
अब ओम प्रकाश जी बिल्कुल फॉर्म में आ गए हैं, गर्दा गर्दा उड़ाने के लिए तैयार हो चुके हैं।
हाँ तो ओम प्रकाश जी दाल को पूरी तरह साथ में लेकर चलिए, अगर पूरी तरह से साथ में नहीं लेकर चलेंगे तो दिक्कत हो जाएगी।
नहीं नहीं, कोई जैसे मर्ज़ी खाएँ, कोई दिक्कत नहीं है। दाल को चाहे खाएँ, चाहे चावल को खाएँ।
हाँ तो अब देखना है कि फूलचंद क्या कमाल करते हैं, क्या अपने समय का उपयोग कर पाते हैं, क्या बोनस की राशि को लेकर जाते हैं या नहीं जाते हैं। और यहाँ पर देखते ही देखते ओम प्रकाश भी लगभग लगभग काफ़ी हद तक अपने मंजिल के करीब पहुँच चुके हैं।
और जितना हमको लग रहा है, अगर एक मिनट टाइमर रुका भी था तो तब भी सात मिनट के अंदर बिल्कुल कंप्लीट कर लिए हैं फूलचंद जी। इनको एक्स्ट्रा टाइम नहीं लगा है। तो फूलचंद जी आए, हौसला दिखाए, फूलचंद जी का धन्यवाद करते हैं और इनको इनाम के साथ बोनस की भी राशि कैश देते हैं और देखते हैं ओम प्रकाश जी अब क्या करते हैं।
हाँ।
क्या सात मिनट का जो टाइम है उस टाइम में खा पाते हैं या नहीं? और कोई ज़ोर दबाव नहीं, ओम प्रकाश जी अगर नहीं कंप्लीट कर पा रहे हैं तो कोई वो नहीं, कहीं से भी चैलेंज को छोड़ सकते हैं।
हाँ अगर लगता है कि अब हम आगे नहीं बढ़ पाएँगे तो जहाँ तक आपकी इच्छा हो वहीं से रोक सकते हैं।
लेकिन ओम प्रकाश जी सोच रहे हैं समय है तो आज हम उड़ा ही देते हैं, आज गर्दा गर्दा उड़ा करके इनाम की राशि इनके दायरे में आ ही जाते हैं।
हाँ आज इनाम की राशि लेकर ही जाते हैं। इनाम की राशि तो नहीं, लेकिन बोनस की राशि में ओम प्रकाश आ सकते हैं, क्योंकि एक मिनट अभी पूरी तरह से बचा हुआ है और एक मिनट का उपयोग कर लेंगे तो हो सकता है कि पाँच सौ रुपये इनके हाथ में भी चला जाए और फूलचंद तो पूरी तरह से एकदम समाप्ति की ओर पहुँच चुके हैं।
हाँ हाँ इनाम के साथ बोनस भी लेने के लिए तैयार बैठे हुए हैं।
हाँ
तो देखते हैं बोनस की राशि जो है ओम प्रकाश जी ले पाते हैं या फिर दाल चावल रोटी सब्ज़ी और सलाद का आनंद लेकर के जाते हैं।
बहुत गजब। तो
और ऐसा लग रहा है गाड़ी चल नहीं पा रही है स्पीड में।
तो नहीं चल पा रही तो कोई दिक्कत नहीं भैया ओम प्रकाश जी।
नहीं नहीं, लेकिन सोच रहे हैं कि हम छोड़ेंगे नहीं, हम तो तोड़ेंगे टारगेट को।
<laughs>
बहुत बढ़िया।
बहुत गजब। तो देखना है कि ओम प्रकाश क्या कमाल करते हैं।
और अब देखे हैं साढ़े छह मिनट हो गया, थोड़ा सा इनकी बैटरी डाउन नज़र आ रही है।
और बाइट बाइट बहुत थोड़ी थोड़ी हो चुकी है और देखते ही देखते ओम प्रकाश ने बोल दिए।
हाँ तो ओम प्रकाश जी आए, हौसला दिखाए, ओम प्रकाश जी का धन्यवाद करते हैं और इनाम की राशि फूलचंद जी को बोनस के साथ कैश देते हैं। दाल चावल रोटी sabji eating challenge में लोग आए, हौसला दिखाए, इन लोगों का धन्यवाद करते हैं और इस चैलेंज में फूलचंद जी जो है बिन कर लिए तो फूलचंद जी को इनाम के साथ बोनस भी कैश देते हैं।
तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं इस चैलेंज में दोनों लोग बहुत तेज़ी दिखाए और ऐसा लग रहा था कि ओम प्रकाश बोनस तो ज़रूर लेकर जाएँगे, भले ही इनाम की राशि ना लेके जाए, लेकिन बीच में ही अपना तीर धनुष रख दिए और फूलचंद पूरी तरह से इतना मेहनत किए कि इनाम की राशि के साथ साथ बोनस भी लेकर गए। पैसा मिल गया भैया?
हाँ मिल गया।
पूरा है ना?
हाँ पंद्रह सौ पंद्रह सौ।
कितना है? बहुत बहुत धन्यवाद।
तो फूलचंद जी आए, हौसला दिखाए, फूलचंद जी का धन्यवाद करते हैं और सात मिनट बिल्कुल कंप्लीट कर लिए तो इनाम के साथ इनको बोनस भी दे दिए और ओम प्रकाश जी के लिए आठ मिनट दस सेकंड का समय इनको मिल गया था। फिर भी जो है साढ़े सात मिनट के करीब ना बोल दिए तो फूल ओम प्रकाश जी का धन्यवाद करते हैं और कंप्लीट नहीं कर पाए। तो ओम प्रकाश जी आए, हौसला दिखाए, ओम प्रकाश जी का धन्यवाद करते हैं और फूलचंद जी को इनाम की राशि कैश दे दिए हैं। तो इसी तरह से आप लोग भी इनका सपोर्ट करते रहें, लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट, शेयर करते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।